गुड मॉर्निंग। हाँ जी सर, तो सर दो पार्ट हमारे ख़त्म हो चुके हैं। एक का नाम क्या था? एक का नाम था FRA, forward rate agreement, और दूसरा जो था जिसका एक ही क्वेश्चन था और उसका नाम था इंटरेस्ट रेट गारंटी या फिर FRA और ऑप्शन को मिलाकर फ्रैक्शन। अब करोगे पार्ट नंबर थ्री, और खास बात सुनिए, आज ही की क्लास में खत्म करना सर, और क्वेश्चन भी एक ही, ठीक है। हाँ, पर जिसका एक एक क्वेश्चन है ना, एक एक, जैसे इंटरेस्ट रेट गारंटी का भी एक ही क्वेश्चन था, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में भी एक ही क्वेश्चन है, तो बेटे वो क्वेश्चन आपके लिए अल्टीमेट इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। खैर पहले लिखते तो हैं, फिर बात करेंगे, ठीक है सर। तो क्या लिखें, पार्ट नंबर थ्री, और नाम क्या जाएगा, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर, जिसको हम बोल सकते हैं IRF, interest rate future. Sir मुद्दे की बात की है क्या चीज, पहले मैं लिखवाऊं कि पहले मैं समझाऊं? सर पहले आप समझा दीजिए, लिखवाइएगा बाद में। तो क्या पहले मैं समझाऊंगा फिर लिखवाऊंगा तो यही कुछ एग्जाम्पल आ जाएगा, इसकी अपेक्षा ज़्यादा अच्छा है। आ, सर यहीं करो ना, चलो ठीक है यहीं करते, अगले पेज में हम लिख लेंगे जो भी लिखना है। आ, ध्यान से समझना, क्योंकि पहली बात अच्छे से समझ लो, यूट्यूब में ना कमेंट्स जो आते हैं उसको देखकर मुझे अंदाजा होता है कि बच्चों को बड़ी समस्या है इस टॉपिक में, और ऐसे बड़े सारे बच्चे हैं जिन लोगों को इस स्पेशली इस टॉपिक पे प्रॉब्लम है। इस टॉपिक को बहुत अच्छे से करना पड़ेगा। कमेंट्स आते ना यार, उससे समझ में आ जाता है यार दिक्कत है, और बहुत सारे बच्चों को दिक्कत है, मतलब उनका कहीं भी कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, कॉन्सेप्ट में यूट्यूब में आ रहा ना इसीलिए, अगर क्लास में आता तो चलो मैं, मुझे ऐसा लगता है कि मैंने समझाया समझ में नहीं आया, यूट्यूब में कमेंट्स है और बहुत सारे बच्चों का है, इसी वजह से। क्या आप लोग तैयार हो? यस सर, हम लोग तैयार हैं। चलो जी तो बात करते हैं, सुनोगे धीरे धीरे करेंगे, ठीक है सर। नाम से लग रहा है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर, तो ओवर द काउंटर बात होती होगी या एक्सचेंज ट्रेडेड बात होती? Interest rate future sir stock exchange के थ्रू काम होगा। एग्जैक्टली पूरा काम किसके थ्रू होगा? स्टॉक एक्सचेंज। स्टार्ट करते हैं। इसको जानते हो क्या आप? हाँ सर, ये है राम। गुड। अब तो आपको किरदार पता लग गया कि एक राम होता है, एक श्याम होता है, एक बैंक होता है, ऐसा ऐसा वाला। हाँ इसी टाइप का राम। और राम को क्या करना है, राम को क्या करना है, यहां लिख देता हूं, राम वांट्स टू बोरो, कितना रुपए को, रुपीस फिफ्टी लैक्स, पचास लाख रुपए बोरो करना है। कब? आफ्टर कितना ले ले, आफ्टर, आफ्टर कब? आफ्टर थ्री मंथ्स ले लीजिए sir, after three months for six month. Okay sir, picture हमको समझ में आ गई। राम को उधार लेना है, कब लेना है? आज से तीन महीने बाद, कितने मंथ के लिए? सिक्स मंथ के लिए। सीए साहब ये बताइए कि राम को रिस्क है या नहीं है? रिस्क है। किस चीज का रिस्क है? इंटरेस्ट रेट का रिस्क है। किस चीज का डर है? कम हो जाने का आज से तीन महीने बाद कि बढ़ जाने का? सर बढ़ जाने का, इतनी तो बात समझ में आती है। पहला ऑप्शन है कि राम FRA कर ले, FRA में जाए, फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट कर ले। अब फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट नहीं करना चाहता तो और कोई दूसरा तरीका है क्या? यस, वो गया स्टॉक एक्सचेंज। ये लीजिए सर, सर ये कौन है? ये है स्टॉक एक्सचेंज। तो स्टॉक एक्सचेंज के पास पहुंचा राम और राम पूछता है सुनो स्टॉक एक्सचेंज, ये ये समस्या है, इसका कुछ है क्या? तो स्टॉक एक्सचेंज कहेगा सर बैटिंग कर लीजिए। बोले अच्छा क्या बैटिंग करूं भाई? तो बैटिंग आपको किस चीज, जिस भी चीज में प्रॉब्लम है ना उस चीज में बैटिंग कर सकते हो। बोले अच्छा किस चीज में बैटिंग करूं? बोले आपको किस बात का डर है? स्टॉक एक्सचेंज पूछ रहा राम से कि सर जी राम आप ये तो बताइए आपको किस बात का डर है। तो राम कह रहा है सर मुझे ऐसा लग रहा है आज से तीन महीने बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ जाएगा। तो बोले उसी में करो ना बैटिंग। बोले कितने परसेंट से? बोले मुझे ना दस परसेंट चलेगा, उसके ऊपर आठ परसेंट चलेगा, आठ परसेंट। बोले ठीक, इट मीन्स बोले आप ऐसे बैटिंग कर लीजिए कि एट परसेंट से ऊपर जाएगा। अच्छा सर, मतलब आप ले लीजिए कौन सा position, long position. Long position समझ रहे हो ना, डेरिवेटिव पढ़ा होना चाहिए तभी बात समझ में आएगी। अपसाइड बैटिंग, और कितने रुपए में बैटिंग कर रहे हैं? पचास लाख छह महीने। इट मीन्स बैटिंग हो रही है कितने रुपए की? पचास लाख, और कितना for six month. It means Ram ने शर्त लगा लिया और शर्त लगा लिया कि रेट ऑफ इंटरेस्ट आज से तीन महीने बाद, जो कि मैं छह महीने के लिए कैलकुलेट कर रहा हूं, वो रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट से ऊपर चला जाएगा, लगी शर्त। अगर आठ परसेंट से ऊपर वाकई चला गया, कौन जीता? राम। कौन पैसे देगा? स्टॉक एक्सचेंज। जितना भी जीता उसका छह महीने का इंटरेस्ट। अगर आठ परसेंट से नीचे चला गया, आठ परसेंट से नीचे चला गया तो राम हार गया और राम ये पैसे इधर दे देगा, बस दैट्स इट, कुछ नहीं है भाई, सिंपल है। इट मीन्स क्या ये कंफर्म हो गया कि राम को रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट ही पड़ेगा? हाँ जी हाँ। अच्छा सर, हाँ जी, बस यही है और कुछ नहीं है। सर इसका मतलब अगर राम की कोई लायबिलिटी भी नहीं है, उसको लोन वगैरह नहीं भी लेना, तो भी क्या वो बैटिंग कर सकता? हाँ, पर वो हो जाता स्पेकुलेशन। INTEREST RATE FUTURE में स्पेकुलेशन भी पॉसिबल है, लेकिन हम जो कर रहे हैं वो बात किसकी कर रहा है? हेजिंग की। तो हेजिंग कैसे किया जाता है ये सोचते हैं, ठीक है। चलो जी बात कर ही लेते हैं। अब तीन महीने बाद क्या हो सकता? तीन महीने बाद हो गई बैटिंग? हाँ सर बैटिंग हो चुकी है। तीन महीने बाद या तो रेट बढ़ सकता है या तो रेट कम हो सकता है। ओके, दोनों सिचुएशन देख लेते हैं। इधर रेट बढ़ने का ले लेते हैं, इधर रेट कम होने का, तो सोचते हैं क्या होगा। पहला, first case number one, after three month rate कितना परसेंट कर लूं? अगर ग्यारह परसेंट हो गया तो क्या होगा? इस सिचुएशन में क्या होगा, बस ये सोचना है। तीन महीने बाद अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट ग्यारह परसेंट हो गया तो क्या होगा? साहब राम तो बर्बाद हो गया, राम को तो महंगे रेट पे, अ, आपको लोन लेना पड़ेगा, लोन लेना पड़ेगा तो इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। तो यहां लिख देता हूं, एक्चुअल में मैं ये दिखाना चाहता हूं साहब कि देखो राम का हेज हो गया, राम को कॉस्ट एक्चुअल में आठ परसेंट ही पड़ा, ये चीज समझाना है बस। तीन महीने बाद अगर ग्यारह परसेंट हो जाए तो, तो सोचते हैं क्या होगा।
Interest paid to bank, bank को तो इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा। कितना देना पड़ेगा सर? पचास लाख पर, ठीक है सर, ग्यारह प्रतिशत, ये भी ठीक है सर, छः महीने का, ठीक है, पचास लाख का ग्यारह percent into six by twelve. Sir interest देना पड़ेगा दो लाख पचहत्तर हजार जाएगा, लेकिन ठीक है दो लाख पचहत्तर हजार हम उधर इंटरेस्ट दे देंगे, लेकिन स्टॉक एक्सचेंज से हम शर्त भी तो जीते हैं, और शर्त जीते तो वो भी तो हमको मिलेगा। हाँ सर, कितना मिलेगा? यहाँ प्रेजेंट वैल्यू नहीं मिलने वाला है। अगर कुछ बच्चों का कहना प्रेजेंट वैल्यू मिलेगा, नहीं बेटे, ये लास्ट में पैसा मिल जाएगा, प्रेजेंट वैल्यू नहीं मिलेगा, याद रखो FRA में भर प्रेजेंट वैल्यू। सर हम जीत गए तो profit on interest rate future, profit on interest rate future कितने का? पचास लाख का कितना जीते? आठ परसेंट से ऊपर ग्यारह पहुंच गया तो ग्यारह माइनस आठ कितना होता? तीन परसेंट जीत गए, इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व। तो देख लेते पचास लाख इंटू तीन percent into six by twelve, तो पचहत्तर हजार रुपये हमको मिल गया। तो हमें नेट कैश आउटफ्लो कितना हो रहा? नेट कैश आउटफ्लो सर दो लाख। तो बताओ रेट ऑफ इंटरेस्ट एक्चुअल में कितना पड़ा? इफेक्टिव रेट बोल सकते हैं कि यस दो लाख इफेक्टिव रेट दो लाख देना पड़ा, एक्चुअल में दो लाख गया, कितने पे गया सर? पचास लाख का कितना परसेंट? हंड्रेड परसेंट पर यह है छः महीने का तो बारह महीने का कितना? दो लाख डिवाइडेड बाय पचास लाख इंटू हंड्रेड इंटू बारह बाय छः, सर आठ परसेंट ही तो पड़ा। यस, इट मीन्स रेट बढ़ भी जाए तो भी क्या राम को कोई समस्या है? राम को कोई समस्या नहीं है। उसको इफेक्टिव रेट कितना पड़ा? एट परसेंट ही पड़ा। और क्या हो सकता है? और ये हो सकता है, केस नंबर क्या हो सकता है? टू। और फिर मुझे जगह चाहिए, ये प्रॉब्लम बोर्ड में ना जगह की कमी हो जाती है, ऐसे कर लूँ, यस। आफ्टर थ्री मंथ्स अगर रेट कितना हो जाए, मान लो छः परसेंट, कुछ भी लिख सकते हो, छः परसेंट हो जाए तो क्या होगा। तो सबसे पहले इंटरेस्ट पेड टू बैंक, हम तो, हमारी तो खुशी का ठिकाना नहीं, जिन्होंने डेरिवेटिव अच्छे से कर रखा उनको बिल्कुल दिक्कत नहीं। इंटरेस्ट पेड टू बैंक पचास लाख का, बैंक वाले को तो छह ही परसेंट देंगे, कितने महीने का, छह महीने का। तो साहब एक लाख पचास हजार पड़ा, ठीक है जी साहब। पर बेटे रेट हो गया कितना, छह परसेंट, क्या मैं शर्त हार गया? यस। तो क्या होगा मुझे, loss, loss on interest rate future कितना हार गए, दो परसेंट, कितने महीने का, सिक्स बाय ट्वेल्व, तो पचास लाख का दो percent into six by twelve, ये भी मुझे देना पड़ेगा। तो मुझे नेट कैश आउटफ्लो कितना है सर, दो लाख ही है। Yes, this is net cash outflow. तो मुझे इफेक्टिव कॉस्ट कितना पड़ेगा सर, आठ परसेंट ही पड़ेगा। इसके, इसका मतलब समझ आ रहे हो, क्या मैंने हैज कर लिया? हाँ सर, आपने हैज कर लिया, चाहे रेट कम हो चाहे ज़्यादा हो, बात खत्म हो जाएगी। Yes, that's it. Interest rate future कुछ नहीं है, interest rate future मतलब future contract on interest rate. Depend करता है कि आप बैटिंग किस साइड कर रहे हो। अगर आप बोरो कर रहे हो, इसका मतलब आपको लग रहा है कि फ्यूचर में रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने वाला, अपसाइड बैटिंग लॉन्ग पोजीशन, या फिर buy F R A, buy F R A नहीं, बाय interest rate future. लेकिन अगर ऐसा लग रहा है कि रेट कम होने वाला तो short position, down side betting. ये कब लगेगा, जब आप इन्वेस्ट करने वाले हो कुछ समय बाद फ्यूचर में, तो फ्यूचर में कहीं रेट कम ना हो जाए, इस बात का डर, और जिस बात का डर उसी में शर्त। बस बताओ बच्चे क्यों परेशान हैं सर? इस चीज के लिए बच्चे परेशान होने का बनता ही नहीं है। क्यों नहीं बनता है? क्योंकि सर ये इतना आसान है, अगर जिन्होंने डेरिवेटिव कर रखा है सर अच्छे से, उनको तो कोई दिक्कत नहीं होनी है। हाँ, लेकिन समस्या कुछ और है। अच्छा सर समस्या क्या है जरा बताओगे? अब सुनो बेटे, प्रॉब्लम सुनो, प्रॉब्लम समझना।
कभी नाम सुना है? Treasury bill, risk free security या इंटरेस्ट बियरिंग सिक्योरिटी, ऐसी सिक्योरिटी जिस पे इंटरेस्ट दिया जाता है, इंटरेस्ट बियरिंग सिक्योरिटी। या फिर क्या बोल सकते हैं, bonds, Z C B, zero coupon bond सुने हो? हाँ सर, ट्रेजरी बिल या जीरो कूपन बॉन्ड सुना हुआ है। अब सुनो, इन सिक्योरिटी में खास बात क्या होती है, सुनोगे ध्यान से, आप ये मत सोच लेना कि हाँ हो गया बेटे, अभी तो शुरुआत है INTEREST RATE FUTURE की, टाइम लगेगा, एक बार समझ लोगे तो जिंदगी भर, जिंदगी का छोड़ो, इस अटेम्प्ट में तो आप आराम से निकलोगे। ठीक है सर, तैयार। होता क्या है सर, ये ट्रेजरी बिल या जीरो कूपन बॉन्ड नाम सुना होगा, ऐसे बॉन्ड्स, ऐसे सिक्योरिटी, ऐसी इंटरेस्ट सिक्योर, इंटरेस्ट वाले सिक्योरिटी, जिससे यार होता क्या है, हम, हम करते क्या है, हम ये कहते हैं कि साहब सुनोगे, हम ये कहते हैं कि हम जो सिक्योरिटी है वो इश्यू करेंगे डिस्काउंट पर, डीप डिस्काउंट बॉन्ड भी बोलते हैं, डिस्काउंट पे, और रिडीम्ड करेंगे एट पार। एट पार का मतलब मान लो किसी सिक्योरिटी का फेस वैल्यू है 100 और हम 3 महीने बाद 92 में इश्यू कर रहे हैं, 92 रुपीस में 3 महीने बाद। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो सिक्योरिटी इश्यू होगी वो 3 महीने बाद कितने रुपए में इश्यू होगी, 92, और फिर आप रिडीम्ड जब करोगे आपको कितना पैसा वापस मिल जाएगा, 100 रुपए। इट मीन्स आपने कितना कमाया, 8 रुपए कमाया। देखा जाए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट, यील्ड की बात नहीं कर रहा हूं, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, 8 रुपए। सर 92 लगाकर 8 कमा रहे हो, आप ऐसा ले सकते हो, पर मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, इंटरेस्ट फेस वैल्यू से अगर कैलकुलेट किया जाए तो इंटरेस्ट का अमाउंट कितना दिख रहा है, 8%। फिर से जब जब भी सिक्योरिटी इश्यू हो रही, मान लो 3 महीने बाद सिक्योरिटी कितने रुपए में इश्यू होने वाली है, वो डिपेंड करता है कि 3 महीने बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है। अगर मेरा मानना है कि 3 महीने बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट 8% होगा तो सिक्योरिटी डिस्काउंट पर इश्यू होगी 92 पर। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होगा, 8%। अगर सर रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लो 3 महीने बाद छह परसेंट, छह परसेंट होगा 3 महीने बाद, तो बताओ सिक्योरिटी की वैल्यू क्या रहेगी? फिर सर सिक्योरिटी 94 रुपीज में इश्यू होगी। अगर 3 महीने बाद rate of interest sir, sir और, और मजा आ रहा, मजा आ रहा, मान लो 5% होता तो सिक्योरिटी कितने में इश्यू होती है, 95 में इश्यू होती है। अगर आपको ऐसा लग रहा है, फिर से सोचना, जहां रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है सिक्योरिटी की जो इश्यू प्राइस है वो क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिक कम की ज्यादा कम। सर थोड़ा सा मुश्किल है बेटे, मुश्किल नहीं, सोचो ना यार, जितना कमाओगे उतने कम में सिक्योरिटी खरीदोगे, यही तो फायदा है।
सर मुझे ऐसा लग रहा है, लग रहा है कि तीन महीने बाद, तीन महीने बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट होगा, आठ परसेंट, तो सिक्योरिटी 92 में इश्यू होगी। सर मुझे ऐसा लग रहा है कि तीन महीने बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, आठ परसेंट से बढ़ेगा। सोच के बताना बेटे, अब तीन महीने बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट से बढ़ेगा तो सिक्योरिटी की वैल्यू 92 नहीं होगी, आठ परसेंट तो सिक्योरिटी की वैल्यू कम हो जाएगी सर। हाँ बस यही तो समझाना है। तैयार हो? चलो बोलते जाओ बेटे, बस ये बोलते जाओगे तो मेरा टेंशन खत्म हो जाएगा। चलो अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? आठ परसेंट। सर बैटिंग किस साइड करना चाहते हो? अप साइड। मुझे ऐसा लग रहा है, मैं बोरो कर रहा हूं तो मुझे ऐसा लग रहा है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, बढ़ेगा। अगर मुझे ऐसा लग रहा है रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब सिक्योरिटी की वैल्यू क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, और सिक्योरिटी की वैल्यू क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। अब मुझे बैटिंग करना है, वही है INTEREST RATE FUTURE। ठीक है सर, बैटिंग करते हैं। तो बैटिंग करना है तो मैं बैटिंग किस बात की करूं? सर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने की। पर स्टॉक एक्सचेंज कहता भाई आप रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बैटिंग मत करो, आप सिक्योरिटी पे वे कि सिक्योरिटी की वैल्यू तीन महीने बाद कम होगी कि बढ़ेगी, उस पर बैटिंग कीजिए। अब सोचो आराम से, बिल्कुल बिल्कुल रिलैक्स हो जाइए, रिलैक्स, क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज में सर इस एग्जांपल में तो आप बैटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करवा रहे थे, वो बेटे मैं आपको समझा रहा था एक्चुअल में क्या, लेकिन एक्चुअल में जो बैटिंग होगी वो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे नहीं होनी है, वो होनी है सिक्योरिटी पे। तो चलो, और हमें ये बस मैं पूरा फोकस किस पे करना चाहता हूं, इस बात पे कि हमें अपसाइड बैटिंग करना है कि डाउन साइड बैटिंग करना है, हमें लॉन्ग पोजीशन लेना है कि शॉर्ट पोजीशन लेना है, हमें बाई करना है कि लॉन्ग पोजीशन मतलब बाई करना है कि हमें सेल करना है। INTEREST RATE FUTURE सोचना इंटरेस्ट के एंगल से, फिर सोचना सिक्योरिटी के एंगल से, बैटिंग किसमें करना, सिक्योरिटी में। तैयार हूं, मैं बोरो किया हूं, करने वाला हूं, कब? तीन महीने बाद। अगर मैं बोरो करने वाला हूं तो सर मुझे लग रहा है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, बढ़ेगा तो होना कौन सा चाहिए? लॉन्ग पोजीशन पर। रेट ऑफ इंटरेस्ट पे थोड़ी बैटिंग करना है मुझे, तो किस पे करना है? ये वाली सिक्योरिटी पे। तो सर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा मतलब सिक्योरिटी का वैल्यू गिरेगा, मतलब सर हमें शॉर्ट पोजीशन लूंगा, हाँ मैं शॉर्ट पोजीशन लूंगा। अच्छा सर मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ता तो सिक्योरिटी की वैल्यू गिरती है, एग्जैक्टली, और इसको इनवर्स रिलेशनशिप बोला जाता है। तो साहब हमें जो फोकस करना है INTEREST RATE FUTURE पे, वो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे तो करना ही है, पर रेट ऑफ इंटरेस्ट को माइंड में रखकर हमें सिक्योरिटी के विषय में सोचना पड़ेगा कि हमें अपसाइड बैटिंग करना है कि डाउनसाइड बैटिंग। अगर मुझे ऐसा लग रहा है रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होने, मैंने इन्वेस्टमेंट किया, किया नहीं करने वाला हूं, कब? तीन महीने बाद। सर तीन महीने बाद आप इन्वेस्टमेंट करने वाले हो, अब जरा सोच के देखते हैं। सोचना क्या है? सोचना यह है कि हमें लॉन्ग पोजीशन लेना है कि शॉर्ट पोजीशन लेना है। तैयार हो? और सुनो, किसमें लेना इसकी तो बात ही मत करना, इसकी यहाँ, यहाँ जो बताना वो इसके विषय में बताना। ठीक है सर, हम तैयार हैं। मुझे इन्वेस्टमेंट करना है तीन महीने बाद। डर सर, डर इस बात का है कि कहीं रेट ऑफ मन में सोचूं ना यार, कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट कम ना हो जाए। रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा तो सिक्योरिटी की वैल्यू बढ़ेगी। सर मैं लॉन्ग पोजीशन लूंगा, हाँ बस खत्म, और कुछ नहीं। मतलब मैं अपसाइड बैटिंग करूंगा। बात है ना, रेट ऑफ इंटरेस्ट गिरने की बैटिंग बोलो या सिक्योरिटी के वैल्यू की बढ़ने की बैटिंग बोलो, बात एक ही है। अच्छा सर, समस्या बस यही है, बाकी और कोई समस्या नहीं। फिर तो हो गया INTEREST RATE FUTURE खत्म। बस आप इसके विषय में ना सोच के आपको इसके विषय में सोचना पड़ेगा, क्योंकि वहां जो शर्त लगाई जाएगी, वहां जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट किया जाएगा, वो no doubt rate of interest पे ही किया जा रहा है, पर बताया अलग तरीके से जाता है कि सिक्योरिटी पे बैटिंग किया जा रहा है। अगर इसी एग्जाम्पल में जो मैंने करवाया अभी यहां, इसकी जगह क्या मैं यहां सिक्योरिटी की वैल्यू लिखूं? हाँ, और फिर सोचे कि क्या होने वाला है, तब मजा आएगा। यस, तो करेगी काम? हाँ सर करते। सेम एग्जाम्पल ले रहा हूं, बस रेट ऑफ इंटरेस्ट को चेंज करके इंटरेस्ट बेयरिंग सिक्योरिटी लिख रहा हूं, बस और कुछ नहीं करना। ठीक है सर, हो जाए फिर तो। आओ यहीं बनाएं क्या, इत्मीनान से सारी बातें सुननी पड़ेगी। वैसे लिखता हूं सारा कुछ वही। सर ये हो गया राम, बिल्कुल सही। और सर वो भी लिखो ना, राम वांट्स टू बोरो कितना, पचास लाख, कब, आफ्टर थ्री मंथ्स फॉर सिक्स मंथ्स। ठीक है, ओके सर, यहां तक बात हो गई। क्या कर सकते हैं, FRA और क्या सकते हैं, स्टॉक एक्सचेंज के पास जा सकते हैं। ये है जी हमारा स्टॉक एक्सचेंज, और three month interest rate future जो चल रहा है, सिक्योरिटी का वैल्यू वो चल रहा है रुपीस नाइन्टी टू। इट मीन्स आप ये कह रहे हो क्योंकि आपने बोरो किया, यहां लिख दो, Ram afraid of interest rate rising, he should take. इस सिक्योरिटी पे राम को लॉन्ग पोजीशन लेना है कि शॉर्ट पोजीशन, सोचना पड़ेगा सर। राम ने बोरो करना है तो राम को डर होगा कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ना जाए, मतलब सिक्योरिटी की वैल्यू गिर ना जाए। गिर ना जाए मतलब गिरने का डर, गिरने का डर मतलब उसी में बैटिंग। तो he should take short position. और क्या लिख सकते हैं, सेल interest rate future. ठीक है जी, ये बात बस थोड़ी सी आपको हजम हो जाए ना तो फिर तो मुझे पढ़ाने में मजा आ जाएगा, फिर तो वो हो गया, उस क्वेश्चन का मेरा काम खत्म हो चुका है, फिर बन गया मतलब क्वेश्चन। ठीक है, अब आफ्टर थ्री मंथ कुछ भी हो सकता है। पहले इधर लिखता हूँ, suppose after three months interest rate future is equal to rupees 89। बोलो बेटे, बोलो बोलो बोलो, आपने 92 था, आपने कौन सा पोजीशन लिया था, शॉर्ट, और कितना हो गया 89। क्या आप जीत गए? हाँ सर। तो इसको क्या लिखते हैं, इसको लिखेंगे profit, profit on interest rate future 92 minus 89, percentage में आ जाएगा सीधा। सर 3% से हम जीत गए, ऐसे भी लिख, 3% पर एनम हो गए, 3% से जीत गए। पर बुक में ये नहीं लिखा है, बुक ने में ये लिखा है क्या आपने सेल किया था interest rate future, यस, तो सेल किया है कितने में, 92 में, और उसको काटने के लिए बाय करोगे कितने में, 89 में। तो आपको इट मीन्स आपके पीएम में, आपके स्टडी मटेरियल में इस तरह से लिखा हुआ है। और क्या किया था आपने? Sell, sell interest rate future कितने में सेल किया था? 92 में बात हुई थी और उसको काटा आपने उस दिन, buy interest rate future sell कर दिया, अभी बाद में बाय करेंगे कितने में? 89 में। तो बोलो आपका कितने का फायदा? 3% का profit. This is profit. Profit क्यों? क्योंकि बाय किया आपने ज-, कम में और सेल कर दिया ज़्यादा में। ये वाली लैंग्वेज अच्छी लग रही है, एक्चुअल में ऐसा होता है, पर इस तरह से भी लैंग्वेज यूज की जा सकती है। और मुझे किसके हिसाब से चलना, मुझे चलना है आपके मटेरियल के हिसाब से, तो ऐसा करना पड़ेगा। बस इसके बाद कुछ कोई काम नहीं बचा बेटे, इसके काम बाद तो हमें यही वाला काम करना है पूरा की पूरा, फिर यही करेंगे यही करेंगे, बात खत्म हो जाएगी। अच्छा सर, सर लिख ही देते हैं ना, yes. Interest paid to bank कितना रुपए हो गया? अगर देखा जाए तो रेट कितना हो गया सर? रेट हो गया 11%। देखिए रहा है 100 माइनस एटी नाइन करोगे 11%, तो यहाँ दिखाना पड़ेगा सर 50 लाख का कितना परसेंट? 11% into six by twelve, already निकाला हमारा 2,75,000। इसमें से माइनस क्या कर दो कि प्रॉफिट, प्रॉफिट कितना 50 लाख का कितना 3% इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व, तो कितना आ गया 75,000। तो कॉस्ट कितना पड़ा 2 lakh. This is net cash outflow. और अब यहाँ इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट देख लेते हैं। इफेक्टिव कॉस्ट कितना, 2 लाख पड़ा कॉस्ट, कितने पे पड़ा 50 लाख पे, into hundred into twelve by six. कोई शक ही नहीं है कि कितना परसेंट आएगा, 8%। ठीक है सर, ऐसा भी तो हो सकता है कि after 6 month, after 3 months rate of interest कितना हो जाए सर, 6% हो जाए, ऐसा भी तो हो सकता है। अगर ऐसा है, वो हो सर गलत लिखा ना आपने, ऐसे नहीं लिखना था, पर चलो ऐसा लिख दिया 6%, it means value of security, यहां लिख देता हूं, it means value of interest rate future 94। सोचो आप कौन सा पोजीशन लिए थे सर, हम शॉर्ट पोजीशन लिए थे, शॉर्ट पोजीशन लिए थे, पर ये क्या हो गया, बढ़ गया। अगर बढ़ा तो क्या हो गया आपको लॉस। लॉस आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, loss on interest rate future, पर थोड़ा अच्छे से निकालते हैं। क्या किया था आपने, सेल interest rate future कितने में सेल किया था सर, हमने सेल किया था 92 में, और बाय करंट रेट पे कितने में? 94 में। तो बोलो आपको क्या हो गया लॉस कितने परसेंट का? दो परसेंट पर एनम, बस और कुछ नहीं है यार। अच्छा अब निकाल लेते इंटरेस्ट पैट। पचास लाख का कितना प्रतिशत? छः percent into six by twelve, ये तो उतना ही आएगा एक लाख पचास हजार। और इसमें प्लस क्या हो जाएगा लॉस पचास लाख का दो percent into six by twelve, तो ये कितना हो जाएगा पचास हज़ार। तो वापस कॉस्ट कितना पड़ेगा? वापस कॉस्ट दो लाख पड़ेगा। This is net cash outflow. और इफेक्टिव कॉस्ट कितना है? आठ परसेंट। अगर मैं कहूं पिछला जो करवाया और अभी जो किया इसमें कोई अंतर है क्या, तो सीधी सी बात है कोई अंतर नहीं। बस यहां जो बात कर रहा था मैं, यहां बात कर रहा था इंटरेस्ट बेयरिंग सिक्योरिटी, और यहां जो बात कर रहा था वो बात कर रहा था रेट ऑफ इंटरेस्ट। पर समस्या क्या है बच्चों के, जैसे इसमें डाउट्स जो आए ना वो ये आए, क्या आए आपके भी आ सकते हैं। सर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ रहा है, एक्चुअल में ऐसे तो सॉल्व नहीं करना है, एक्चुअल में तो हमको ऐसे सॉल्व करना है। तो उनका ये कहना सर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ रहा है, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ रहा है तो हमें अपसाइड बैटिंग करनी चाहिए रेट ऑफ इंटरेस्ट में, बिल्कुल सही। पर स्टॉक एक्सचेंज में रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बैटिंग नहीं हो रही है, स्टॉक एक्सचेंज में इंटरेस्ट बियरिंग सिक्योरिटी है, ट्रेजरी बिल पर बैटिंग हो रही है। तो सर ट्रेजरी बिल आपको अब इनवर्स रिलेशनशिप होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा तो ट्रेजरी बिल का वैल्यू क्या होगा, गिरेगा। ठीक है, तो बस आपको यहां थोड़ी सी बात हजम नहीं होती कुछ बच्चों को कि sir rate of interest upside betting मतलब लॉन्ग पोजीशन, मैं कहता हूं लॉन्ग पोजीशन नहीं होगा सर, शॉर्ट पोजीशन होगा, क्योंकि बात यहां रेट ऑफ इंटरेस्ट की है ही नहीं है, बात है यहां सिक्योरिटी की, और सिक्योरिटी में तो ऐसे ही होगा। ठीक है, तो एक ये समस्या थी आपको कि हमें अपसाइड बैटिंग करना है कि डाउनसाइड बैटिंग। तो कसम खा लो, अगर हम रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने वाला है तो वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी गिरने वाली है तो शॉर्ट पोजीशन। अगर हमें ऐसा लगा रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होने वाला है तो वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी बढ़ने वाली है तो लॉन्ग पोजीशन। ठीक है, ये आपको देखना पड़ेगा। अच्छा सर उल्टा सोचना पड़ेगा, हाँ ना बेटे यही तो समस्या है बस। इसके अलावा और एक समस्या है, सुनो क्या समस्या, अब क्या दिक्कत है।
जब हम गए स्टॉक एक्सचेंज के पास, हमने कहा हमें बैटिंग करना। अब अब ये वाली भी बात समझ लो, इसमें भी बच्चों को समस्या है। जब हम गए, ये कौन है? राम। ये भी ध्यान से समझना, एक राम बैंक से कितना उधार लेने वाला है? राम बैंक से उधार लेने वाला है पचास लाख। कितने मंथ के लिए? फॉर सिक्स मंथ के लिए। और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितने से बढ़ने वाला? आठ परसेंट से, मतलब वैल्यू 92 से रेट बढ़ने वाला, मतलब गिरने वाला, गिरने वाला है। मैं यहाँ रफली आठ परसेंट लिख दूँ, चल जाएगा। आठ परसेंट से बढ़ने वाला है, बात खत्म। तो मैं गया स्टॉक एक्सचेंज, मैंने कहा स्टॉक एक्सचेंज सुनो ना, मुझे ऐसा लग रहा है रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट से बढ़ेगा और मुझे छः महीने के लिए उधार चाहिए, आज से तीन महीने बाद छः महीने के लिए उधार चाहिए। बोले ठीक है। तो मैंने कहा मुझे टेंशन है कहीं मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट ना देना पड़े, तो मैं बैटिंग करना चाहता हूँ। बोले ठीक है, बैटिंग कर सकते हो। मैंने कहा क्या चीज़ अवेलेबल? बोले ठीक है, यह है INTEREST RATE FUTURE, आप इसमें बैटिंग कर सकते हो। मैंने कहा ठीक है। तो मैंने कहा मैं बैटिंग करने वाला हूँ, मैं बैटिंग करना चाहता हूँ, और मैं तैयार हो गया और मैं शर्त लगा लिया कि 90 वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी 92 से कम हो जाएगी। बात समझ में आ रही? ट्रेजरी बिल 92 से कम हो जाएगा। ठीक है, मैंने शर्त लगा ली। पर उन्होंने कहा सुनो, आप सुनना ध्यान से, हमारे यहाँ जो है ना वो थ्री मंथ पीरियड के लिए ही बैटिंग चलेगा। मैंने कहा समझाओ समझाओ। बोले सुनो, जैसे आप जीत भी गए, मान लो जीत गए, और जीत गए आज से तीन महीना महीना बाद मान लो रेट ऑफ इंटरेस्ट हो गया दस परसेंट या वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी हो गई नाइन्टी, जो भी हो, आप जीत गए, और आप कितने परसेंट से जीत गए? दो परसेंट से। तो बोले नो डाउट आपको प्रॉफिट हुआ। बोले हाँ। तो बोले हम आपको प्रॉफिट भी ट्रांसफर करेंगे। सुनो प्रॉफिट कितना ट्रांसफर करेंगे? प्रॉफिट ट्रांसफर करेंगे पचास लाख का, कितना परसेंट? दो परसेंट, और तीन महीने का प्रॉफिट ट्रांसफर कर देंगे। मैंने कहा साहब प्रॉब्लम वो नहीं है, प्रॉब्लम है यहाँ इंटरेस्ट तो मुझे ज्यादा देना पड़ेगा ना सर। बोले अच्छा। मैंने कहा मुझे इंटरेस्ट तो साहब अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लो दस परसेंट हो गया तो मुझे छह महीने तक दस परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ेगा। इट मीन्स एक बार देख लूं, पचास लाख का दस percent into six by twelve, मैंने कहा मुझे इंटरेस्ट देना पड़ेगा दो लाख पचास हजार, राइट। इट मीन्स मैंने ज्यादा दिया, कितना हो रहा है मुझे पचास लाख का आठ percent into six by twelve, तो मुझे तो इंटरेस्ट देना था दो लाख, एक्चुअल में आठ परसेंट पे बैटिंग थी ना यार, आठ परसेंट से ऊपर गया तो मैं आपसे वसूल कर लूंगा, तो मुझे आपसे वसूल करना चाहिए पचास हजार, पर भाई साहब आप मुझे सिर्फ तीन महीने का इंटरेस्ट दे रहे हो। इट मीन्स आप दे रहे हो पचास लाख का दो percent into three by twelve, आप सिर्फ और सिर्फ पच्चीस हजार रुपए ही इंटरेस्ट ट्रांसफर करोगे, आप ऐसा बोल रहे हो, जो कि फिर तो मेरा तो कोई मतलब नहीं बचा।
मुझे सर जी छह महीने का ब्याज चाहिए, मुझे इंटरेस्ट चाहिए पचास हजार और आप इंटरेस्ट दे रहे हो सिर्फ पच्चीस हजार। बोले सर स्टॉक एक्सचेंज बता रहा, हमारे यहाँ तो यही रूल्स है, बैटिंग होगी पर तीन महीने गैप वाली होगी। आपको मैं छह, आपको अगर दो साल कल को आ गए, बोले दो साल के लिए करना है, तो हम ऐसे कस्टमर के हिसाब से सेट नहीं होते, हमारा रूल्स है और हमारा रूल्स है कि तीन महीने का इंटरेस्ट का हम सेटलमेंट करेंगे बस। अब मैं फंस गया, मैंने कहा साहब ऐसे तो नहीं चलेगा ना यार, ऐसे में तो हेजिंग ही नहीं हो रही है। बोले समस्या क्या? मैंने कहा समस्या इतना कि मुझे पचास हजार रुपये चाहिए भाई और आप सिर्फ पच्चीस हजार रुपये दे रहे हो, ये समस्या। आपके पीरियड से मुझे दिक्कत नहीं है, तीन महीने का इंटरेस्ट दे रहा हूँ, आप इसको बढ़ाओ ना। स्टॉक एक्सचेंज बोले हम बढ़ा नहीं सकते, हमारा तो तीन महीने का ही हम सेटलमेंट करेंगे, फिर अगले तीन महीने बाद आना फिर बैटिंग कर लेना। मैंने कहा यार बाद में तो नहीं आना चाहता ना मैं, अब करे तो क्या करे, दिमाग नहीं चल रहा कि यार आखिर पचास हजार इधर से आएगा कैसे। नो डाउट मैं जीतूंगा, मैं जीतूंगा तो पैसा मिलेगा, पर समस्या ये तीन माह में अड़े हुए हैं। बोले नहीं नहीं हम तो तीन माह। मैंने कहा यार सुनो एक काम कर सकते हैं। बोले क्या कर सकते हैं? मैंने कहा ये जैसे पचास लाख है, ये मैं फिगर अगर अमाउंट जो है वो बढ़ा देता हूं तो आपको कोई तकलीफ है क्या? बोले हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई, आप पचास लाख कर दो, सौ लाख कर दो, डेढ़ सौ लाख कर दो, पचास हजार कर दो, हमें कोई मतलब नहीं, अमाउंट आप पर, इंटरेस्ट हम तीन महीने का सेटलमेंट करेंगे। मैंने कहा ठीक है, मुझे चाहिए पचास, अगर मैं पचास लाख रुपया की बैटिंग करता हूं तो उसे पच्चीस ही मिलेगा, तो इसी को डबल कर देता हूं ना, मतलब सर इसको अगर मैं सौ लाख कर दूं तो, तो बात बन जाएगी, बात बन गई फिर, फिर तो मुझे पचास मिल जाएगा। मैंने कहा thank God. It means मैं कैसे कर दूंगा, मैं पचास लाख इंटू टू कर दूंगा, that's it. अच्छा सर अगर नौ महीने के लिए बैटिंग होती तो फिर कैसे इंटू थ्री कर देता, अगर चार महीने के लिए बैटिंग होती तो हाँ ये भी तो दिक्कत है। तो एक्चुअल में हम ऐसा करेंगे, पचास लाख कितने पीरियड का है ये, ये एक्चुअल में तीन माह के बैटिंग, हमें बैटिंग कितने पीरियड के लिए करनी है, सिक्स मंथ के लिए। अगर चार माह के लिए चाहिए तो हम चार महीने के लिए। It means यहां ये अवेलेबल है थ्री मंथ का, पर हमें जो इंटरेस्ट चाहिए वो चार महीने को इंटू फोर हो जाएगा, हमें पांच महीने के इंटू फाइव हो जाएगा। इस तरह से अमाउंट, अमाउंट में चेंज करना पड़ेगा। अल्टीमेटली मैं इंटरेस्ट के अमाउंट को इक्वल करना चाहता हूं, मेरे हाथ बंधे हुए कहां, पीरियड पे, इसलिए मैं अमाउंट में इस तरह से चेंज करूंगा कि मेरा इसका इंटरेस्ट और इसका इंटरेस्ट एक जैसा आ जाए। सर अगर यहां चार महीने होते तो क्या होता, तो करते ना हिसाब। It means मुझे सामने वाले से चाहिए होगा पचास लाख का दो परसेंट, फोर बाय ट्वेल्व, मुझे चाहिए तैंतीस हजार तीन सौ, जीतने पे मुझे इतना चाहिए, पर सामने वाला क्या बोल रहा है, हम सिर्फ तीन महीने का इंटरेस्ट देंगे, मतलब पच्चीस हजार देंगे। तो अब मुझे अमाउंट में चेंज करना पड़ेगा, मैं अमाउंट ऐसे कर देता हूं, पचास लाख into four by three. मैंने कहा मैं बैटिंग करूंगा छियासठ लाख छियासठ हज़ार छः सौ सड़सठ में, दैट्स इट। अब दे दो मुझे तीन माह का इंटरेस्ट। अब वो इंटरेस्ट कैलकुलेट कर रहे हैं, छियासठ लाख छियासठ हज़ार छः सौ छियासठ इंटू कितना परसेंट जीता, दो percent into three by twelve. वाह आ गया। हाँ बेटे हाँ, बस मैं फिगर चेंज करूंगा और कुछ नहीं। सर इतना ज़्यादा बेटे, दो टेक्निकल प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में, INTEREST RATE FUTURE में, उस एक क्वेश्चन की वजह से मैं मेहनत करवा रहा हूँ। पहला प्रॉब्लम है कि शॉर्ट पोजीशन लेना है कि लॉन्ग पोजीशन। अगर सिर्फ इंटरेस्ट में बैटिंग करना होता ना तो लॉटरी लग गई थी। हमें बैटिंग करना है इंटरेस्ट रेट सिक्योरिटी में, इंटरेस्ट बियरिंग सिक्योरिटी में, इसलिए अपोजिट सोचना पड़ेगा। दूसरा फिगर, हमें यहाँ जो काम करना वो छः महीने के लिए, पर यहाँ जो अवेलेबल है वो थ्री मंथ पीरियड का अवेलेबल है, तो हमें फिगर के साथ ही छेड़छाड़ करना पड़ेगा ताकि दोनों का जगह का रेट ऑफ इंटरेस्ट एक जैसा जाए। ठीक है, ओके सर, यहाँ तो कोई समस्या नहीं थी इस एग्जाम्पल में, इसलिए बात बन गई। सर तो अब क्वेश्चन बनाए तभी बात समझ में आएगी। हाँ, पर क्वेश्चन बनाने से पहले क्या कुछ बातें मैं लिखवा दूं? एक ही क्वेश्चन है तो वो तो आराम से हो जाएगा। तो लिखा तो कुछ नहीं था, बस ये भी समझा था और ये भी समझा ही था, तो ठीक है सर, तो लिख देते हैं। यस लिखते हैं, INTEREST RATE FUTURE means future contract on rate of interest, it is exchange traded. ठीक है, पहला डॉट, पहले डॉट में सिंपल सी डेफिनेशन लिखा। दूसरा डॉट इंपॉर्टेंट है, if we want to borrow in future, ऐसा लिखते हैं, If we want to borrow in future, hence we should take we afraid from interest rate rising and we should take long position on interest rate, but in interest rate future we have to take position on interest rate bearing security. हमें जो पोजीशन लेना है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट पर नहीं लेना, हमें जो पोजीशन लेना है वो लेना है interest rate bearing security. There is inverse relationship between rate of interest and interest bearing security. That is, if rate of interest rise then T bill लिख दूं, इंटरेस्ट बियरिंग सिक्योरिटी थोड़ा सा बड़ा होगा, fall. So if we borrow then we should take, हम बोरो कर रहे हैं, हम बोरो कर रहे हैं तो interest, we should take short position opposite on T bill, या फिर इसको हम क्या बोल सकते हैं, सेल फ्यूचर। सेल फ्यूचर ने INTEREST RATE FUTURE लिखे तो ज़्यादा अच्छा। आगे की कहानी लिखवाने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए मुझे। अगर हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, बाकी लिख सकते हो अगर लिखना हो तो। क्या लिखोगे? सुनो, मैं यही बोल रहा हूँ क्योंकि टाइम नहीं है ना यार, फिर क्वेश्चन में if we want to invest in future, invest कर रहे हैं तो we afraid from interest rate falling. तो वैसे तो हमें इंटरेस्ट रेट गिरने पे बैटिंग करना चाहिए, पर बैटिंग जो होगी वो होगी INTEREST RATE FUTURE में, मतलब सिक्योरिटी में। इंटरेस्ट रेट गिरने का डर मतलब सिक्योरिटी के टी बिल के बढ़ने का डर। तो अब कौन सा है? अब सर लॉन्ग पोजीशन लेंगे, लॉन्ग पोजीशन मतलब बाय करेंगे INTEREST RATE FUTURE। ठीक है, ठीक है सर, बात काफ़ी कुछ तो समझ में आ, आ गई है। यस, याद रखना कि ये वाले एग्जाम्पल जो करवा रहा हूँ ये बड़े इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बाकी इसके बाद INTEREST RATE FUTURE पे थ्योरी तो आने से रही, बस समझाने के लिए लिखवाया हूँ, बाकी आपको समझ में आ चुका है। और भी बात करेंगे पर क्वेश्चंस के थ्रू करेंगे, एक ही क्वेश्चन है उसको इतना से करेंगे, टाइम जितना लगता लगा देंगे उसमें। ठीक है जी, और उसके बाद आज की क्लास खत्म हो जाएगी। तो पहले क्या कर ले सर, पहले क्वेश्चंस बना लेते हैं, एक क्वेश्चन है उसको बना लेते हैं हिम्मत से, धीरे धीरे बनाएंगे, जल्दबाजी नहीं करेंगे। ठीक है जी, बनाते सर जी। चलो जी, ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन बड़ा परेशान करने वाला क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन पे ही जो दिक्कतें आई ना, इस क्वेश्चन में आई है। पढ़ते धीरे से पढ़ते, क्या लिखा है? लिखा Electra space, Is consumer electronics wholesaler, ठीक है। The business of firm is highly seasonal in nature, season season seasonal nature का बिजनेस है। In 6 month of firm has huge cash deposit and Christmas के समय, ठीक है, और जो दूसरे 6 महीने है वहाँ कैश का प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है मालूम है? 6 महीने खूब पैसा रहता है, पैसा ही पैसा रहता है, और 6 महीने पैसों की तंगी रहती है, पैसा लाए तो कहाँ से लाए। Leading to borrowing of money to cover up its exposure for running the business. बोलते हैं हम बोरो कर लेंगे, जहाँ जब पैसों का प्रॉब्लम है जब बोरो कर लेंगे, और जब पैसे आ जाएँगे तो हम रिपे करते जाएँगे, इस तरह से काम होगा। It is expected that firm shall borrow euro, euro है ये euro, 50 millions for the entire period of slack season in about 3 month. वो 6 महीने जिसमें पैसों की प्रॉब्लम आने वाली है, हाँ हमें पैसे चाहिए, वो 6 महीने अभी नहीं चल रहा है, आज से 3 महीने बाद वो 6 महीने वाला पीरियड आने वाला है जिसमें पैसों की तंगी आने वाली, मतलब हमें उधार लेना ही पड़ेगा सर। और कब लेना पड़ेगा उधार? आज से 3 महीने बाद। और कितने पीरियड के लिए उधार लेना है? 6 महीने के लिए उधार लेना ही पड़ेगा, ठीक है। तो डर किस बात का सर? डर इस बात का है कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ ना जाए, यस, क्योंकि 3 महीने बाद उधार लेना। Bank has given the following quotation. Bank ने कहा स्पॉट कोई काम का नहीं है, थ्री इंटू सिक्स तीन महीने बाद 3 महीने ये भी काम का नहीं, ये काम का है। बोले 3 महीने बाद 6 महीने के लिए ये कोटेशन चल रहा है, हमें तो इसी से मतलब है, और हमें मतलब है 5.94 से, क्योंकि हमें इसी रेट पे उधार मिलेगा भाई। तो हमने कहा ठीक है जी, लग गई शर्त लग गई। और हमने FRA क्या करेंगे, बाई के साथ बाई करेंगे, FRA बाई बाई ना, समझ रहे हो किस बात का डर है sir? Rate of interest, rate of interest क्या बढ़ ना जाए, तो FRA बाई कर लिया 5.94, 5.94 से बढ़ा तो सामने वाला हमको देगा, और 5.9 FRA की बात कर रहा हूँ, 5.94 से कम हुआ तो हम सामने वाले को देंगे। इसके अलावा 3 मंथ, सुनो बेटे, 3 मंथ यूरो पचास हजार future contract maturing in period of 3 month. ओहो, यही समस्या है, मैं समझाऊँगा इसको। इस कोटेड 94.15 that is 5.85%, समझाऊँगा बेटे। You are required to determine how FRA shall be useful if the actual rate of interest after 3 month ये हो जाए, ये हो जाए, how 3 month future contract, ये वाला फ्यूचर का है, ये किसका है, FRA का। क्या कहीं लिखा है कि हम FRA बाई करेंगे? नहीं, तो पहले FRA वाला काम कर लें, ये तो हमने किया, हेजिंग कर रहे हैं FRA का, और फिर उसके बाद कौन सा वाला काम कर दें, फ्यूचर वाला, INTEREST RATE FUTURE। तो सबसे पहले FRA, Hedging through FRA कर लेते हैं। हेजिंग थ्रू FRA, थोड़ी बहुत बातें लिखना पड़ेगा तभी काम होगा। क्या नाम है company का? Electra Space wants to borrow euro 50 million after 3 months for 6 months. It means it, it का मतलब Electra Space afraids from किस बात कर रहे हैं? Interest rate rising, hence it, it should buy 3 into 9 FRA at 5.94 percentage. ये दिखा दिया। सबसे पहले हमने ये लिखना जरूरी था, ये लिख दिया कि सर जी हम ऐसा ऐसा करेंगे। अब उनका कहना है बताइए FRA किस तरह से यूजफुल होगा अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट 4.5% हो जाए, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.5% हो जाए। तो हमें क्या निकालना, हमें निकालना effective rate of interest, effective cost to Electra Space. इतना बड़ा कौन नाम लिखते हैं, company लिख देते हैं।
If hedging through FRA. Sir column खींच के करेंगे क्या? हाँ जी, ठीक है, ऐसे समझ में जाएगा। ठीक है, पहले रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो सकता है सर? रेट ऑफ इंटरेस्ट 4.5, 6.5, रेट 4.5%, रेट 6.5% और बाय किया है three into nine F R A कितने में? 5.94%। सबसे पहले इंटरेस्ट पेड टू बैंक, 6 महीने का इंटरेस्ट देना पड़ेगा। कितना सर? यूरो 50 मिलियन, 6 जीरो होगा, इंटू 4.5% इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व, इतना इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अगर सर 4.5% हो गया तो 50 मिलियन इंटू साढ़े छः हो गया तो सिक्स बाय ट्वेल्व, तो ये आ गया यूरो एक लाख ग्यारह लाख पच्चीस हज़ार। ये आ गया यूरो सोलह लाख पच्चीस हज़ार। अब कौन किसको देगा ये इंपॉर्टेंट है, मतलब नेट सेटलमेंट।
सर नेट सेटलमेंट कब होगा? और सर पहली क्लास से लेके दूसरी क्लास में आपने बार बार एक ही चीज बताया है, सुनोगे बेटे सुनोगे। सर आपने हमको ये बताया है कि ये है जीरो, ये है तीन और ये है नौ। चूंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट 4.5% है तो नो डाउट कि FRA बैंक आपको देगी, Electra स्पेस को मिलेगा, company को मिलेगा 100%। लेकिन मिलेगा कब सर? यहां नहीं मिलेगा, यहां मिलेगा। बोलो हाँ, हाँ जी यहां मिलेगा, यहां मिलेगा। और यहां जो मिलेगा वो कितना मिलेगा, चलो बात कर लेते उसके बाद काम करेंगे पूरा, पहले बात कर लेते फिर मैं लिख पाऊंगा। सर वो मिलेगा, सर लिख ले कि एक बार, हाँ सर लिखना नहीं है आपको। सर मिलेगा 50 मिलियन का, 5.94 माइनस 4.5, 1.44% और कितने महीने का, 6 महीने का। लेकिन सर इसका प्रेजेंट वैल्यू ही तो मिलेगा, यस। और इसका प्रेजेंट वैल्यू कितना, किस रेट से करेंगे, 4.5, 4.5 into six by twelve divided by hundred plus one, तो सर ये आ गया 1.0225, पक्का। तो सर 50 मिलियन कैसे बनता है, पचास तीन जीरो तीन zero into one point four four percent into six by twelve divided by one point zero two two five, sir इतना मिलेगा। बोलो हाँ, बोलो सर हाँ, यहाँ मिलेगा 352078, हाँ बोलो हाँ, 252078, बस यही तो करते थे आप। ओके बेटे 100% मैं आपकी बात से एग्री हूँ। नेट सेटलमेंट ये आएगा यहाँ, लेकिन इसको company करेगी क्या सर? इसको भी इन्वेस्ट कर देते हैं, एक काम करते हैं ना, वो जो भी बैंक है वही मैं इन्वेस्ट कर देता हूं। कितने परसेंट रेट हो गया, साढ़े साढ़े चार परसेंट पे मैं इसको लगा देता हूं पैसा, और मैं देखूंगा कि यहां कितना होगा। सुनना ध्यान, यहां कितना होगा, क्योंकि मुझे ये जो इंटरेस्ट देना है ना सामने वाली बैंक को, मेरी बात सुनोगे ध्यान से। आज खड़े हैं, 3 महीने हुए, 3 महीने मुझे मा-, मुझे ये मिला, मैंने कहा इसको रहने दो, पहले तो वाली बैंक से 50 लाख उठाओ, 50 मिलियन उठाओ, उठा लिया, मुझे 6 महीने बाद सामने वाली बैंक को इतना देना है, और मेरे पास जो बचा है मैंने कहा चलो उसको साढ़े चार परसेंट पे इन्वेस्ट करते और देखते 6 महीने बाद। अगर इसको मैं साढ़े चार परसेंट पे इन्वेस्ट करता हूँ, मतलब into one point zero two two five, यही होगा ना, into one point zero two two, छः छः माह के लिए इन्वेस्ट कर दिया, तो टोटल हो गया 3 लाख, कितना हो गया, 60,000, तीन लाख साठ हजार, तो ये हो गया तीन लाख साठ हजार। तो अगर देखा जाए इफेक्टिव मेरा कॉस्ट कितना पड़ा सर, ग्यारह लाख पच्चीस हजार देना पड़ा पर तीन लाख साठ हजार मिल गया, तो ग्यारह लाख, ग्यारह लाख पच्चीस हजार माइनस तीन लाख साठ हजार, तो सात लाख पैंसठ हजार पड़ा आपको। ग्यारह लाख पच्चीस हजार देना पड़ा और इतना मिल गया, तो टोटल मुझे सात लाख पैंसठ हजार पड़ा। कितने पड़ा, डिवाइडेड बाय पचास million into hundred into twelve by six, तो इफेक्टिव कॉस्ट मुझे कितना पड़ा, मुझे कितना आ रहा है पचास million into one point four four percent into six by twelve divided by one point zero two two five, ठीक है, तीन लाख साठ हज़ार, ग्यारह लाख पच्चीस हज़ार, ग्यारह लाख पच्चीस हज़ार। अच्छा, यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट तो कम हो गया ना, तो बेटे नेट सेटलमेंट में क्या होगा, हम एफ आर ए बैंक को देंगे कितना, प्लस तीन लाख साठ हज़ार, सॉरी, तो चौदह लाख पचासी हज़ार पड़ा, fourteen lakh eighty five thousand ये पड़ा कितने पे, पचास million into hundred into twelve by six, five point nine four, मुझे फाइव पॉइंट नाइन फोर ही पड़ेगा। मैं सर आप कहना क्या चाहते हो, बस इतना सा बता दो, इतना सा बता देता हूँ, क्योंकि जब भी आप सुनो बेटी, सुनो सुनो सुनो, बेकार की बात बोल रहा हूँ पर सुनना। अगर क्वेश्चन में ये पूछा गया कि नेट सेटलमेंट अमाउंट बताओ, बस इतना ही और कुछ नहीं पूछ रहा है, तो साहब कुछ मत करो, सीधा आप प्रेजेंट वैल्यू लिख दो, बात खत्म हो जाएगा। प्रेजेंट नेट सेटलमेंट जो कर रहा है। लेकिन क्वेश्चन ऐसे आया, उसमें बोला कि बताओ FRA का यूज करके किस तरह से आपका इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट 5.94 पड़ा, तो फिर हम प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकालेंगे, क्योंकि प्रेजेंट वैल्यू निकाल के वापस हमको फ्यूचर वैल्यू निकालना पड़ेगा। तो उसकी अपेक्षा हम क्या करते हैं, मैं आपको बता रहा हूं, इसको मैं रफ कर रहा हूं। उसकी अपेक्षा नो डाउट क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो गया? यस, तो एक लाइन तो लिखना पड़ेगा, और लाइन क्या लिखेगी, FRA bank will pay to company, कोई शक की बात नहीं है, पर देगी कितना, देगी कितना वो भी लिखा, लिख देता हूं मैं।
4.55 मतलब इसको ऐसे कर सकते हैं 0.045 माइनस 0.0594 into six by twelve, present value नहीं निकालूंगा मैं। अच्छा सर आप तो FRA में प्रेजेंट वैल्यू पे होता है सेटलमेंट और उसी को फिर फ्यूचर में मैं इन्वेस्ट कर दूंगा तो अल्टीमेटली यही तो आएगा। तो जब भी ऐसा बोलेगा हम प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकालेंगे, जरूरत ही नहीं प्रेजेंट वैल्यू की। तो point zero four five minus point zero five nine four into six by twelve into पचास तीन जीरो तीन जीरो, तो ये आ गया यूरो तीन लाख साठ हजार। एक तो ये लाइन गलत लिखा है मैंने, बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो रहा है क्योंकि आप हार गए हो, यहाँ रेट कम हो गया, तो यहाँ लिखना पड़ेगा company will pay to FRA bank, ये देना पड़ेगा। ठीक है, तो अगर इसको मैं टोटल करता हूँ यहाँ कि साहब कितना हो रहा है, तो ग्यारह लाख पच्चीस हज़ार ये होगा प्लस तीन लाख साठ हज़ार ये हो रहा है, तो टोटल मिलाकर हो गया यूरो चौदह लाख पचासी हज़ार। ठीक है, और अगर मुझे इसका इफेक्टिव कॉस्ट निकालना है, अगर मुझे इसका निकालना इफेक्टिव कॉस्ट कितना पड़ा, तो चौदह लाख पचासी हज़ार खर्च हो रहा है कितने पे, पचास मिलियन इंटू हंड्रेड, ये है ट्वेल्व बाय सिक्स, तो बताओ कितना आएगा। तो साहब ये आएगा 5.94% FRA में। यही तो इफेक्टिव कॉस्ट होता था। आप किसी और तरीके से भी, तो सर हम ये तो सिंपल तरीके से भी निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं, पर आपको निकालना ऐसे ही पड़ेगा सर। तो अभी तक हमको ये बात समझ में आई सर, एक बार याद कर ले क्या, यस, क्या याद करने वाली चीज़ है सर। जब भी नेट एक्चुअल में होता नेट सेटलमेंट ही, बस इसमें आपको जब भी बोलेगा कि यार किस तरह से आपने FRA को यूज करके इफेक्टिव कॉस्ट आपका फर्क नहीं पड़ा, उतनी इसी कॉस्ट में हो गया, तो आपको इस तरह से दिखाना पड़ेगा। इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछेगा तो ठीक है, फिर प्रेजेंट वैल्यू नहीं करना, अभी तो आपको ऐसे ही याद करना पड़ेगा। और सर अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा तो फिर FRA फिर आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा FRA bank will pay to company कितना, यूरो पचास मिलियन इनटू रेफरेंस रेट है zero point zero six five minus zero point zero five nine four into six by twelve. तो point zero six five minus point zero five nine four into six by twelve into पचास, एक दो तीन, एक दो तीन, तो ये आ गया यूरो एक लाख चालीस हज़ार। पर सुनो, ये हमको मिलेगा तो कॉस्ट कम हो गया, तो हमें कॉस्ट कितना पड़ा, माइनस हमें पड़ा यूरो, तो देखा जाए तो इफेक्टिव कॉस्ट कितना पड़ा सर, ये तो उतना ही आएगा ना यार, हाँ लिख देता हूँ भाई। तो ये भी कॉस्ट कितना पड़ेगा, 5.94 परसेंटेज। ठीक है सर, तो ये खेल है पूरा की पूरा सर, बेहतरीन, मजा आ गया बिल्कुल। बस एक चीज़ थी, FRA में तो दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए थी, बस यहाँ थोड़ा सा मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था कि यार हमको यहाँ प्रेजेंट वैल्यू नहीं दिखाना है, हमें एक्चुअल में पेमेंट दिखाना है। बाकी सर एक्चुअल में होता क्या है, प्रेजेंट वैल्यू में ही सेटल होता है। और सुनो, प्रेजेंट वैल्यू में ही सेटल होता है तो भी हमको कोई दिक्कत नहीं है। आज सेटल होगा तो उसको हम इन्वेस्ट करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे। मैंने एक, एक शायद जब स्टार्ट किया था तब मैं आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा था, भाई ऐसे ऐसे होता है करके। ठीक है, ये किसके थ्रू किया, effective cost to the company if hedging through FRA. अब बात किसकी है, मेन मुद्दे की बात तो अभी स्टार्ट ही नहीं हुई, हम बात किसकी कर रहे हैं, interest rate future. तो चलो वो भी करते, भगवान का नाम लो, मुश्किल लग रहा है ना थोड़ा सा, हो जाने दो ना यार, एक बार दो बार में तो समझ में आ जाएगा। भगवान का नाम लोगे और लिखोगे point number 2, effective cost to the company if hedging through interest rate future.
इसमें भी वही बात लिखी, company wants to borrow, company wants to borrow कब? After 3 months for 6 month and he, ही नहीं आएगा यार, company में ही लिख रहा हूं मैं, दिमाग खराब हो गया। And it afraid from interest rate rising, but here we should take position on, किस पर पोजीशन लेना है आपको? Interest bearing security. Hence we take interest rate बढ़ने का बैटिंग, इंटरेस्ट बियरिंग सिक्योरिटी गिने, we take short position on interest rate future, या फिर कह सकते हैं we sell interest rate future at rupees 94.15। यहां तक तो ठीक है, आगे और समझो। आगे ये लिखा है 3 मंथ पचास हजार, 3 मंथ यूरो पचास हजार, यूरो पचास हजार फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट का साइज है यूरो पचास हजार। यहां लिख दूंगी कहीं, यस, एक कॉन्ट्रैक्ट का मतलब है यूरो पचास हजार। ठीक है, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालेंगे लगेगा तो। Maturing in three month, three month वाला है, ठीक है, पर मैच्योर होने वाला period of three month, it means three month का ही अवेलेबल है, पर हमें जो पीरियड चाहिए वो तो चाहिए सिक्स मंथ। तो फिर हमें इस फिगर को जो एक्सपोजर है पचास मिलियन, इसको क्या करना पड़ेगा, डबल करना पड़ेगा, याद रख लेना। ठीक है, यहां से बात समझ में आ रही है। थ्री मंथ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है, लेकिन पीरियड होना चाहिए सिक्स मंथ मैच्योरिटी, पर मैच्योरिटी कितना दिया है, three month. Okay sir, in interest rate future we we want six month, six month period, but maturity period या period is available only for three month, hence we should change our exposure to has complete risk. तो एक्सपोजर अमाउंट देख लेते हैं। सर इतना लिखा है क्या? इतना नहीं लिखा है। पी आपके स्टडी मटेरियल में तो इतना कम लिखा हुआ है कि आपको समझ में नहीं आएगा क्वेश्चन क्या है क्या। एक्सपोजर अमाउंट वो लोग कितना था सर, पचास मिलियन इनटू पीरियड कितना है ये थ्री, और हमें चाहिए कितना, सिक्स मंथ का। तो देख लेते पचास मिलियन इंटू सिक्स बाय टू, नहीं पचास मिलियन इंटू सिक्स बाय थ्री, तो एक्सपोजर अमाउंट आ गया यूरो हंड्रेड मिलियंस। आगे क्या जाएगा, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स दिखा देते, जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, पर नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स रुपीज़ लिखा हूँ, इसको यूरो कर लेना भाई, हो जाती है गलती। तो ये जाएगा यूरो सौ मिलियन और यूरो पचास हज़ार, तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट आ जाएगा टू थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट्स। क्या होगा? सेल, सेल या शॉर्ट। तो ये कहानी बनानी पड़ी मुझे इन सब चीज़ों के लिए कि भाई आप काम क्या करोगे। अब क्या करना, बस दो लाइन खींचना और ख़त्म करना। इस क्वेश्चन को बहुत लंबी क्लास चली गई और इस क्वेश्चन को समझाने में बहुत सारा टाइम लग गया। इफेक्टिव कॉस्ट निकले थे, एक कॉलम यहाँ जाएगा, एक कॉलम यहाँ जाएगा, ठीक है। यस, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना कितना हो सकता है सर? रेट ऑफ इंटरेस्ट 4.5 और 6.5। रेट हो सकता है 4.5% या तो रेट हो सकता है 6.5% और आपने सेल किया है interest rate future, कितने में सेल किया है? 94.15, 94.15। तो यहाँ interest rate future actual में 100 माइनस फोर पॉइंट फाइव करो, 100 माइनस फोर पॉइंट फाइव, तो यहाँ हो गया ninety five point one five, ninety five point five zero, सौ माइनस सिक्स पॉइंट फाइव, तो यहाँ हो गया interest rate future कितना, 93.50, ठीक है। सेल किया है शॉर्ट पोजीशन, क्या यहाँ बढ़ गया? यस, लॉस। क्या यहाँ कम हो गया? यस, प्रॉफिट। बस, तो बस यहाँ लिख देते हैं प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट और loss on interest rate future. तो sell interest rate future 94.15% buy, उसको काटने के लिए अपोजिट बाय करोगे इस रेट पे, तो यार कम में बेचा ज़्यादा में खरीदा, तो यहाँ क्या हो गया? लॉस। सर सीधा सा क्वेश्चन को इतना सादा घुमाया गया। यस, 1.35% पर एनम। ये क्या है सर? ये है लॉस। यहाँ की भी बात करो, सेल किया interest rate future 94.15 और बाय करोगे interest rate future जो भी रेट है फाइव ज़ीरो, तो यहाँ क्या हो जाएगा प्रॉफिट 94.15 माइनस 93.50, 0.65% पर एनम। That's it. खत्म करें क्वेश्चन? यस सर, अब खत्म करते हैं। तो सबसे पहला interest paid to bank euro 50 million into जो रेट है उस पर 4.5% इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व। तो सर ये आ गया यूरो ग्यारह लाख पच्चीस हजार, यूरो पचास million into 6.5% into six by twelve. तो ये आ गया यूरो सोलह लाख पच्चीस हजार। ठीक है, उसके बाद यहाँ क्या जाएगा प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट और loss on interest rate future. यहाँ क्या हो रहा सर, यहाँ लॉस हो रहा, लॉस लॉस मतलब ये तो देना ही है, साथ में ये भी जुड़ेगा। कितना है, यूरो पचास हजार था और दो हजार कॉन्ट्रैक्ट्स थे। यूरो पचास हजार, एक कॉन्ट्रैक्ट का साइज पचास हजार, दो हजार कॉन्ट्रैक्ट इंटू कितना one point three five percent into three by twelve, तीन महीने का ही सेटलमेंट होगा। तो ये आ गया साहब यूरो three lakh thirty seven thousand five hundred. और यहाँ क्या है, यहाँ प्रॉफिट है तो माइनस होगा, कोई शक की बात नहीं। कितना था साइज पचास हज़ार, कॉन्ट्रैक्ट कितना था दो हज़ार, rate of interest point six five percent और कितने महीने का, तीन महीने का ही होगा। तो ये आ गया यूरो एक लाख बासठ हजार पाँच सौ। बस अब कुछ बचा नहीं है, अब टोटल जोड़ लेते हैं। याद रखना कि ये जो होगा ये क्या होगा, माइनस होगा। एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ plus three three seven five double zero, तो कॉस्ट यहाँ पड़ा यूरो चार लाख पचास हज़ार और एक लाख बासठ हज़ार पाँच सौ माइनस नहीं, सोलह लाख पच्चीस, सोलह लाख पच्चीस हज़ार माइनस एक लाख बासठ हज़ार पाँच सौ, तो यहाँ कॉस्ट कितना पड़ा, गड़बड़ तो नहीं हो गया कहीं? ठीक है, सोलह लाख पच्चीस हज़ार, ठीक है, ठीक है, पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट ये भी ठीक है। एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ plus three three seven five double zero, चार लाख पचास हज़ार, चार लाख पचास हज़ार डिवाइडेड बाय पचास मिलियन इंटू, ठीक तो पचास हज़ार इंटू दो हज़ार into point six five percent into three by twelve, एक लाख बासठ हज़ार पाँच सौ माइनस सोलह लाख पच्चीस हज़ार, चौदह लाख बासठ हज़ार पाँच सौ आ रहा है। इधर का चेक करना पड़ेगा, यहाँ मुझे गड़बड़ लग रहा है। चौदह लाख बासठ हज़ार पाँच सौ, ये टोटल गलत है, ग्यारह लाख पच्चीस हज़ार। वही तो मैं सोच रहा हूँ दोनों में एक जैसा आता है ना यार, अगर जोड़ोगे तो ये आ रहा है चौदह लाख बासठ हज़ार पाँच सौ और यहाँ भी आएगा यूरो चौदह लाख बासठ हज़ार पाँच सौ। ये क्या आएगा मेरा कैश आउटफ्लो। तो सर इफेक्टिव कॉस्ट कितना पड़ेगा, बस ख़त्म कर रहे हैं। Effective cost is equal to चौदह लाख बासठ हज़ार पाँच सौ कितने पे सर, पचास मिलियन यूरो पर, इंटू हंड्रेड इंटू ये है छः महीने का तो बारह महीने का कितना, चौदह लाख बासठ हज़ार पाँच सौ डिवाइडेड बाई पचास, तीन जीरो तीन zero into hundred into twelve by six, ज़्यादा 5.85%। तो ये पड़ा 5.85% और ये भी क्या पड़ा 5.85%, चाहे आप कुछ भी क्यों ना कर लें। क्या बात अब ख़त्म हो गई? यस। क्या इस क्वेश्चन को एक बार में किया जा सकता है? बोलो, आप खुद ही समझदार हो। नहीं। क्या प्रैक्टिस लगेगा? यस। और क्या प्रैक्टिस करने के लिए तैयार हो? हाँ सर, हम लोग तैयार हैं।
ठीक है, तो अगर मैं INTEREST RATE FUTURE को यूज करता हूं तो इफेक्टिव कॉस्ट आ रहा 5.85%, अगर मैं इसको 5.94%, तो बताओ जी FRA अच्छा, दोनों रिस्क फ्री है, चाहे रेट कम हो चाहे ज़्यादा। तो FRA अच्छा है हमारे लिए कि हमारे लिए INTEREST RATE FUTURE अच्छा है? सर INTEREST RATE FUTURE अच्छा है, ऐसा मांगा नहीं है, बस उसने कहा कि दिखाइए, वो हमने दिखा दिया। तो ये एकमात्र क्वेश्चन है INTEREST RATE FUTURE का, बहुत सारी मेहनत चाहिए। यहाँ कैलकुलेशन में थोड़ा फंसे तो नहीं है, बस मुझसे कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई, हो रही, कैलकुलेशन जोड़ने घटाने में दिक्कत हो रही थी, बाकी क्वेश्चन ये तो कॉन्सेप्ट हम पहले ही समझ चुके हैं। ठीक है जी, जी सर। तो क्या खत्म हो गया है? यस, INTEREST RATE FUTURE खत्म। तो कितने पार्ट खत्म हो चुके हैं? एक एक क्वेश्चन है बेटे, मेरी बात समझो। FRA किया आपने, अच्छा दूसरा जो प्रॉब्लम आ रहा है वो प्रॉब्लम यहाँ आ रहा होगा कि sir net settlement present value से होना था, ओके होना था, पर उसका मुझे एंड में दिखाना, 6 मंथ एंड में दिखाना इस क्वेश्चन के लिए। अगर क्वेश्चन में सिर्फ इतना बोलता नेट सेटलमेंट अमाउंट बताइए, नो डाउट मैं प्रेजेंट वैल्यू निकाल के रख देता। यहाँ मुझे प्रेजेंट वैल्यू निकाल के फिर फ्यूचर वैल्यू में पहुँचना था, आंसर इतना ही आता। पर जो ऐसा वैसे करना ये था, पहले प्रेजेंट वैल्यू निकालते और फिर हम देखते यार उसको अगर हम इन्वेस्ट ही करते तो हमारा फ्यूचर में, ऐसा करना था घुमाकर, पर आपके मटेरियल में ऐसे ही किया गया है तो मैंने वैसे ही करवा दिया। ठीक है जी, ओके, मेरी बात समझने की कोशिश करना। एक क्वेश्चन ही है, एक ही क्वेश्चन है INTEREST RATE GUARANTEE का, एक ही क्वेश्चन है INTEREST RATE FUTURE का। साहब जी आपको दोनों ही क्वेश्चन बनाने पड़ेंगे, प्लीज बनाओगे जरूर। तो FRA हुआ, INTEREST RATE GUARANTEE हुआ, INTEREST RATE FUTURE हो गया। कल से स्टार्ट करेंगे फाइनेंशियल स्वैप, और फाइनेंशियल स्वैप में क्लासेस लगेगी। एक क्वेश्चन नहीं, बड़े सारे क्वेश्चन है, थोड़ा इजी है, इजी है बेटे, अब इजी वाला पार्ट है तो ठीक है। ठीक है सर, आज के लिए बहुत हो गया सर, वैसे दिमाग हिल गया हमारा, मैं भी, मेरा भी हिल गया। तो कल मिलते हैं, इस पर प्रैक्टिस करोगे, कल ये वाली समस्याएँ नहीं आएगी, कल आसान, कल इजी चैप्टर है, ठीक है। आज की क्लास देखना था थोड़ा ढंग से ही देखना पड़ेगा, धीरे धीरे करके, ठीक है। Okay sir, thank you so much, bye bye.